Hello everyone, this is Prashan Singh and welcome to AAC+. मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर तरीके से चल रही होगी. कौन कहता है कि जो सफलता है वो लक्षे मिलती है, मेहनत में आग हो तो मंजिल भी जुका करती है. याद रखिए कि अगर आप मेहनत कर रहे हैं, तो एक दिन ऐसा आएगा कि आपको लक्ष प्राफ्त होगे. वहाँ पर आप ये नहीं कह सकते फिर कि सर हमारे एक्जाम इसलिए नहीं निकला क्योंकि हमारा लक्ष अच्छा नहीं था. सर हमारे एक्जाम इसले नहीं निकला क्योंकि हमारी किस्मत अच्छी नहीं अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो आपकी किस्मत को बदलना पड़ेगा पासवाज में आ रही है तो इसी attitude इसी विचारधारा के साथ में पढ़ाई जो है वो करते रही है और सफलता आपके कदम जरू आपको पता है बिल्कुल यह सवदेशी मिशन था और यह पहला स्टेट्मेंट पूरे तरीके से सही है चंद्रेयान टू मून मिशन लॉंच डेट इस डिलेट बिल्कुल इसकी डेट में डिले हुआ था और यह 15 जुलाई 2019 को यह लॉंच होने वाली थी और अगर हम बात कर चंद्रियान टू लॉंचिंग टेक्निकल स्नेग वाज ऑब्जर्वड इन लॉंच वेहिकल सिस्टम टी 56 मिनट यह भी बिल्कुल सही है कि टी 56 मिनट में लॉंच वेहिकल सिस्टम में तकनी की खराबी जो है वो देखी गई थी तो यहां पर जब आप बात करेंगे तो मैंने आपको बताई दिया है कब लॉंच होने वाला था फिफ्टेंथ जुलाई को और हुआ कब था बाइस जुलाई को हमारे जो आज का कुश्चन है कुश्चन नमबर फर्स्ट वो बोल रहा है कि वर्ल डे फ और इंटरनेशनल जस्टिस इस सेलिब्रेटेड ओन अंतर र अगर हम बात करें किसके लिए मनाया जाता है तो इस्टेबलिजड एंटरनेशनल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को डवलब करना है और साथी साथ प्रमोट करना है विट राइट सॉफ विक्टिम्स तन में आ रही है तीसरा अगर हम इसमें बात करते हैं कि सर इसकी थीम क्या तो थीम फॉर्ड इंटरनेशनल डे अफ जस्टिस फॉर्ड एंटरनेशनल जस्टिस और सोसल जस्टिस इसकी थीम थी सामाजिक न्याय के लिए बाधाओं पर काभू पाना और अवसरों को उजागर करना बात सुन में आ रही है तो याद रखिएगा कि वल्ड इंटरनेश जुलाई को मनाया गया है राइट कुशन नमबर सेकेंड की बात करते हैं कि डॉक्टर मंगला नारलीकर पास अवे एड़ एड़ एज अटी डॉक्टर मंगला नारलीकर जो हैं वो अभी 80 वर्स की उम्र में उनकी इम्रत्य हो गई है और वो किस फील्ड से संबंधित हैं त यह बहुत ही फेमस परस्नाल्टी है और मतलब अगर आप थोड़ा बहुत भी न्यूस से जुड़े होंगे तो आपको इनके बारे में पता होगा और अगर हम बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट सिर्फ इंडिया तक ही नहीं बलकि वर्ड वाइड अगर आप देखें तो विश्व की अलग अलग जगों पर जितनी भी फेमस उनिवर्सिटी उनमें से कई में इन्होंने अपना योगदान जो है वो दिया हुआ है किसके माध्यम से तो यह किससे संबंदित है यह मैथमेटिशियन है यह गडितग्य है और यह अलग-अलग उनिवर्सिटी में इन् की मृत्य हो गई, कैंसर से यह पीडित थी 1964-1966 के बीच इंस्टिट्यूट ऑफ फंडमेंटल रिसर्च के गडित स्कूल में एक सहयोगी सोधकर्ता के रूप में इन्होंने काम किया और इंग्लेंड के कैंब्रिज विश्विध्याले में भी यह गडित के रूप में व्या हो सकता है इनको ना पहचाने लेकिन इनकी जो अभी की हाल ही की फोटो थी आप इनको जरूर जानेंगे और वो किस्से संबंदित थे वो एक एक्टर थे अभीनेता थे खासकर वो मराठी मूवी में इनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकते और इन्होंने बॉलीवोट की भी कई मूवी जो है कई सीरियल जो है उसम से इन्होंने अपनी सुरुवात की कोशन नंबर फाइफ मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन नंबर फाइफ की अगर मैं बात करता हूं तो याद रखिएगा कि वो किसके साथ में साइन किये हैं वो किये हैं UAE के साथ में वो United Arab Emirates के साथ में आप देखेंगे तो भारत का M.O.E. जो है वो साइन किया गया है अगर मैं UAE की बात करता हूं तो UAE के अगर मैं President की बात करूँ तो उनका नाम है मुहम्मद जायद अल-नहयान President की अगर मैं बात करूँ UAE के तो उनका नाम है मुहम्मद जायद अल-नहयान अगर मैं इसके capital की बात करता हूँ प्रेसिडेंट कौन है तो यह आपको पता चल गया अगर मैं इसके capital की बात करता हूँ तो आप बता सकते है capital क्या है capital है सर इसकी अबू धाबी बास्वण में आ रही है तो याद क्या रखना है तीन MOU sign किये गए है भारत ने किसके साथ में किया है UAE के साथ में किया है इसकी capital अबू धाबी है इसके president मुहम्मद बिन जायद अगर इसके president की बात करेंगे तो मुहम्मद बिन जायद अल नहयान जो है वो इसके president है इसके अगर मैं motto की बात करूँ इसका motto जो है वो भी काफी famous है और इसका motto है God Nation President अब आप समझ सकते हैं कि इश्वर राष्ट और President इन तीनों को एक ही level पर रखा गया है मतलब कुछ ऐसी ही विचारधारा जो है वो कोटिल्या ने भी दिये हमारे देश में और उन्होंने भी बोलाए कि भाई देश का जो भी साशक होगा जो भी राजा होगा वो इस्वर के तुल्य होगा उसका अभमान नहीं किया जा सकता है कुछ ऐसी ही विचारधारा आपको UAE में भी दिखाई देगी अब बात आती है कि सर ये किस field से related MOUs जो है वो sign किये गए है तो पहली चीज पहला MOU की अगर मैं बात करता हूँ तो first MOU में ये sign किया गया कि भाई रुपी और दिहरम में व्यापार होगा अभी आप देख रहे हैं कि लगातर आपको अलग-अलग class में ये पता चल रहा है कि सर अलग-अलग countries जो है वो क्या कर रही है वो अपना US dollar के उपर dependency को कम करने के लिए international market में जादा तर देश जो है वो भारतिय करेंसी पर भरोसा कर रही है और local और domestic currency की बात करें तो वो उस पर transaction जो है वो कर रहा है तो यहाँ पर तीन MOU की अगर मैं बात करूँ तो उसमें से पहला जो है बोल रहा है रुपए और धीरम में व्यापार जो है वो किया जाएगा दूसरा अगर हम बात करें तो payment और communication system जो है वो डबलब किया जाएगा किसके बीच में तो दोनों देशों के जो रिजर्ब बैंक होंगे उन रिजर्ब बैंक के बीच में अगर हम बात करें तो क्या-क्या डवलब होगा payment करने की विवस्था है जो है वो और communication system जो है तो यहाँ पर याद रखिए कि दूसरा MOU क्या साइन हुआ है तो वहाँ बोला गया है कि जो रिजर्ब बैंक है उस रिजर्ब बैंक के बीच में दोनों देशों के रिजर्ब बैंक है उनके बीच में payment और communication की विवस्था है जो है उनमें जोडने के लिए समझोता किया जाएगा और तीसरा MOU इसमें जारी हुआ है इसमें साइन हुआ है कि इन्हों ने ये बोला कि अबू धाबी में अगर हम बात करें तो आई आई टी डेली की साखा ओपन करने का प्रस्ताव है बात संज में आ रही है तो यहां पर आप याद रखिए कि अगर आप से पूछे कि साथ त्री MOUs जो हैं वो क्या है तो आप उसको बता सकते हैं पहला MOU डोमेस्टिक करेंसी की बात हो रही है पहला MOU के तहट ये बोला जा रहा है कि आपको क्या करना है रूपी और दिहरम के फॉर्म में ट्रांजेक्शन जो है दूसरा बोला कि जो भी रिजर्ब बैंक होंगे जैसे इंडिया में RBI है तो जो भी रिजर्ब बैंक हैं दोनों देशों के उनके बीच में पेमेंट और कम्यूनिकेशन सिस्टम जो है वो डवलप होगा और तीसरा अगर हम बात करें तो अबुधावी में IIT डेली की जो साखा है उसकी साखा को ओपन करने पर विचार जो है वो किया जा रहा है तो हाल ही में भारत ने किस देश के साथ में मो यूज बैंकिंग तो यहाँ पर बोल रहा है कि एकसरसाइज नुमेडिक एलिफेंट 2023 स्टार्टेट एट 17 जुलाई 2023 इट इस बिंग हेल्ड इन अगर हम बात करें कि अभ्यास नुमेडिक एलिफेंट 2023 17 जुलाई 2023 को सुरू हुआ तो यह किस देश के द्वारा इसकी मेजबानी की गई तो याद रखना है आपको कि मंगोलिया में यह अभ्यास जो है भारत और मंगोलिया के बीच में अगर मैं देखूं कि जो नुमेडिक एलिफेंट एकसरसाइज है 2023 वो किन दो देशों के बीच में होती है तो याद रखिए कि वो इंडिया एंड मंगोलिया ठीक है वो किसके बीच में होती है इंडिया और मंगोलिया के बीच में यह मंगोलिया वही है जिसमें अगर आप मैं इसके इतिहास की बात करता हूँ तो आपको ये हिस्ट्री में पता चला होगा कि भाई एक सासक था जिसका नाम था चंगेज खान और चंगेज खान ने एक सामराज जिस था पित किया था जिसको बोलता जाता था मंगोल सामराज्य बात सुझ में आ रही है धीरे धीरे इसी में परिवर्तन होता चला गया और वो मंगोलिया से द्वारा पहचाना जाने लगा तो यहां पर अगर आप इतिहास की बात करेंगे तो अगर आप से पूछे मंगोल सामराज्य किस था अपना किस ने की है तो वो की है चंगेज खान काफी क्रूर सासक के तोर पर यह पहचाना जाता था अब यह किसके किसके बीच में होती है तो यह भी आपको क्लियर हो गया कि सर यह भारत और मंगोलिया के बीच में होती है दूसरा अगर मैं बात करूं कि यह कौन से एडिशन है तो सर यह 2023 में जो होने वाला है इसका जो 14th edition था वो कहां पर हुआ था हिमाचल प्रदेश में बात सुज में आ रही है तो वो कहां पर हुआ था वो हुआ था हिमाचल प्रदेश में यह clear हो गया कि इंडिया और मंगोलिया के बीच में होगा 2023 का जो एडिशन है वो 15th edition है 14th edition जो है वो कहां पर हुआ 2019 में हिमाचल प्रदेश में हुआ अब बात आती है कि सर यह मंगोलिया में कहां पर हो रहा है आतंकी घटनाओं के समय आतंकी घटनाओं के समय जवाबी कारवाही अगर यहां पर देखेंगे करवाही के लिए यह अभ्यास है बात सुन में आ रहे है तो यह exercise को objective क्या है कि अगर देश में आतंक वादी घटनाओं के टाइम जवाबी कारवाही जो है वो किस तरीके से ततकाल हम आतंक वादी घटनाओं के टाइम जवाबी कारवाही जो है वो किस तरीके से बेहतर तरीके कर सकते हैं उसके लिए यहां हम जो अभ्यास करते हैं उसको हम बोलते हैं Nomadic Elephant 2023 अब बात यह आती है कि सर यह कब से कब तक चलेगा तो यहां पर यह तो पता चल गया कि यह स्टार्ट हुआ है कब से 17 जुलाई 2023 से और कब तक चलेगा तो 17 से लेकर 31 जुलाई 2023 तक होगा 17 से लेकर 31 जुलाई 2023 मंगोलिया में और मंगोलिया में कहां तो याद रखिएगा कि मंगोलिया की जो राजधानी है जिसको उलान बटार के नाम से जाना जाता है तो उसी मंगोलिया के उलान बटार में यह अभ्यास देखने को मिलेगा तो मंगोलिया की राजधानी क्या है याद रखिए जहां यह exercise हो रही है वो मंगोलिया की राजधानी मंगोलिया के capital में ही हो रही है बात करें question number 7 की which IIT will open its campus in Abu Dhabi UAE देखें अभी हमने बात की है question number 6 में और वहाँ पर मैं आपको बता रहा था कि जो nomadic elephant exercise 2023 है उसमें तीन वहाँ पर अगर आप देखेंगे उसके पहले तो यह मंगोलिया में हुआ है उसके पहले जब आप देखते हैं तो आपको क्या पता चलता है कि भाई तीन MOU जो है वो sign किये गए है किसके दौरा भारत और UAE के दौरा और वहाँ पर जो तीसरा point मैंने बताया था वो मैंने बताया था कि IIT Delhi की साखा जो है ब्रांज जो है वो अबुधावी में open होगी अब बात आती है question number seven की तो यहां क्या पूछ रहा है इससे संबंदित चीजे अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको रहता है लेकिन यह important है यह बहुत ही जरूरी है आप यह याद रखेंगे कि कहा पर वो तो मैंने समझा दिया लेकिन अलग से question के form में भी आप इसको जरूरी याद रखेंगे नेक्स अगर हम बात करते है question number eight की तो यहाँ पर बोल रहा है which state government has launched the गजह कोथा campaign अपने आप में बहुत ज्यादा important है ठीक है गजह कोथा campaign इस campaign में होगा क्या इस campaign में किया क्या जाएगा तो याद क्या रखना है गजह कोथा campaign किस से related है यहाँ पर अगर हम बात करता है और वहां पर उस अगर हम बात करें तो यह किन चीजों को खतम करने के लिए काम किया जा रहा है इस अभियान की सुरुवात जो है वो किसके लि E से होता है elephant और C से होता है conflict तो याद क्या रखना है कि human elephant के बीच में जो conflict हो रहा है उस conflict को उस विवाद को दूर करने के उद्दिस से कौन सी सरकार है जिसने ये सुरुवात की है वो सरकार है असम असम गवर्मेंट ने हाल ही में campaign चलाया है उस campaign का नाम जो है वो क्या है गज तो यहां पर जब आप देखते हैं तो क्या पता चलता है कि सर असम गवर्मेंट है जिसने ही सी को कम करने के लिए ही सी मतलब की human elephant conflict इसको कम करने के लिए यहां अगर मैं बात करूं तो ही सी को कम करने के लिए असम सरकार ने क्या किया है मतलब human elephant के बीच में जो विवादित इस्थती बन रही है लगातार उन जगों पर तो उन जगों पर पाइलेट ट्रोजेक्ट के तहत इस campaign को चलाया है और वहां से यह कोशिस कर रही है कि और elephant के बीच में जो विवादित इस्थती है वो क्या हो सके वो खतम हो सके बास्वाज में आ रही है अब बात यह आती है कि सर इसमें जर्य करेंगे क्या तो इस campaign के जरिये अगर मैं बात करूं तो यहां याद रखिए कि इसके जरिये जागरुक किया जाएगा किसको इसके करना है तो वहां पर human को educate करना है किसके लिए करना है ताकि human elephant conflict जो है वो खतम हो अब इसके जरिये होगा क्या किस-किस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलेंगी तो याद रखना है कि यहां पर बताया जाएगा कि elephant behavior क्या है दूसरा अगर हम बात करें तो यहां पर बताया जाएगा कि elephant का culture जो मतलब यहां पर जो छेत्र विसेस है उस छेत्र विसेस में संस्कृति किस प्रकार की है उस छेत्र विसेस में culture किस प्रकार का है वो यहां पर बताया जाएगा और तीसरा अगर हम बात करें तो इस campaign के असम सरकार जो है वो क्या कर रही है वो मनुस्यों को और वहां रहने वाले लोगों को elephant के विवहार के बारे में उस area की sensitivity के बारे में उस area के ecology के बारे में वो उनको सिक्षित करेगी और वो ये अनुमान लगा कर चल रही है, वो इस एम को बना कर चल रही है, कि हम इस campaign के माध्यम से human elephant conflict या जिसको आप HEC के नाम से जानते हैं, उस conflict को हम क्या कर सकते हैं, खतम कर सकते हैं, बासवाज में आ रही है, नेक्स अगर मैं बात करूँ असम की, तो यहाँ पर अगर आ क्या या ज़याद रखिए का कि इसम के सियम है, उनका नाम है हिमंथ विस्वा सर्मा आसर में आ रही है, यह काफी जादा popular हैं, काफी news में भी रहते हैं अपने बयानों को लेकर है, हिंदुत रास्प को लेकर यह भी नियूज में बने रहते हैं, तो यह अभी हाल ही में है ह यह वहां की सी अ मैं और की अगर मैं बात करो तो गुलाब चंद कटाधिया फ़िर्द में करें चंद कार्फ बर Viya है कि अगर कर चंद क कने कि अपको पता हिए गया सुनी से छिर चीज three чे Lawrence तो किस ने चलाया है तो हुए हम घुपा यह क्रिवेंट को क्या करने के लिए क्या करेगा किन चीजों को लेकर ब्लेकर एको लोजी को लेकर यह वहां पर क्या करेगा सिक्षा प्रदान करेगा और सिक्षित करेगा ताकि मानों और हाथी के बीच में जो विवादित इस्थति उत्पन हुई है उन छेत्रों पर उन जगों पर तो उसको क्या किया जा सके धीरे-धीरे खतम किया जा सके बात सुझ में आ रही है ठीक है कुछन नमबर 9 की अगर मैं बात करूं यहां पर बोल रहा है कि which of the following statement is correct इन में से कौन सा statement है जो सही है देखें अगर Standing Committee on Economic Statistics Setup in 2019 will be replaced by a Standing Committee on Statistics SCOs Second अगर हम देखें तो बोल रहा है प्रनव सेन इनका नाम है प्रनव सेन will be the chairman of the new committee यहां आप देखेंगे तो आपको यह पता चलेगा कि बाई statement first और statement second दोनों ही पूरे तरीके से सही है और वर्तमान में जो committee के head बनाए गया है चेर्मेन बनाए गया है न्यू कमेटी के उनका नाम है रनव शेन बासन में आ रही है आईए देखें क्या है government formed the panel to review all survey being conducted under NSO ठीक है पहली चीज तो यह कि सरकार ने NSO के तहत होने वाले सभी सर्वेक्षडों की समिच्छा के लिए एक पैनल का गठन किया है दूसरा अगर हम बात करें तो 2019 की जो committee थी standing committee on economic statistics उसको replace कर दिया गया standing committee on statistics के द्वारे यह ठीक है प्रणा उसेन जो है वो इ से हैं और चार गैर आधिकारिक सदस्य भी यहां पर होंगे तो फिलाल आप इतना याद रखिए कि जो अगर आपके लिए अगर मैं जवरी बात करूं तो सिर्फ यही दो statement है जो आपके लिए अनिवार है कि जो पूरानी 2019 में standing committee थी economic statistics की उसको replace करके एक नई committee आती है जिसक सिक्स के नाम से जानते हैं और जिसके chairman जो है वो फ्रनो सेन है बात सुन्या रही है question number 10 की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर याद रखिएगा नाईजीरिया की बात हो रही है और नाईजीरिया की इस्थती जो है वो बहुत अच्छी अभी हाल ही में नहीं है इसके अगर मैं बात करूँ प्रेसिडेंट की तो question में ही लिखा हुआ है याद रखिएगा इनके प्रेसिडेंट का नाम है बोला टिनूबू और नाईजीरिया में इस्थती क्या है कि नाईजीरिया में अगर आप देखेंगे तो वहां के जो प्रेसिडेंट है बोला टिनूबू उन्होंने क्या किया है उन्होंने अभी वहां पर एक आपात काल की घोस्णा की है और आपात काल की यह जो घोस्ड़ा की गई है आपात काल जो डिक्लियर किया गया है उसका reason इस बार का जो है वो क्या है तो वहाँ पर reason जो है वो food जो है खाद्य पदार्थ जो है अगर मैं बात करूँ तो food के prices जो है वो बहुत ज़्यादा high हो रहे है और food का जो production है वो down हो रहा है मतलब समस्य इस प्रकार की है कि उत्पादन भी नहीं हो रहा है और महगाई जो है वो भी बन रही है यह obviously बात है economic करूल ही है कि अगर production या supply कम होगी तो demand बढ़ने से price बढ़ जाएंगे नाइजीरिया में अभी हाल ही में इस प्रकार की समस्या देखी गई और यह देखा गया कि वहाँ पर food जो है खाने वाले जो भी पदार्थ हैं अगर हम उसकी बात करें तो food के prices जो है वो बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं क्योंकि production जो है वो कम हो गया इस production के कम होने के कारण और prices जब बहुत जादा बढ़ने के कारण सरकार ने वहाँ पर आपातकाल की घोशना कर दी बहुत नई बात नहीं है नाइजीरिया के लिए आप देखेंगे और इसके पिछले दो तीन चार साल देखेंगे आप अगर तो आपको यह समझ में आएग और उसने ये बोला है कि हम इस आपातकाल से निकलने का प्रयास कर रहे हैं इसमें लोगों की मदद करने का प्रयास कर रहे हैं इसके लिए उसने अलग-अलग चीजों को अपनाया और उसने ये बोला कि यहां से हम क्या करेंगे हम ज़्यादा से ज़्यादा अभी वर्तमान में हम deforesting पर विचार कर रहे हैं और deforesting करके हम वनों की कटाई करके और agriculture के लिए ज्यादा से ज्यादा जमीन जो है land जो है उसमें व्रद्धी करेंगे और ये माना जाएगा कि जब जमीने बढ़ जाएंगी agriculture करने के लिए खेती करने के लिए land जो है वो increase हो जाएंगे तो production भी अपने बढ़ेगा और production जब बढ़ेगा तो price भी कम हो जाएंगे और supply जो है वो भी क्या हो जाएगी धीरे-धीरे बढ़ती रहे मतलब धीरे-धीरे कम हो जाएगी बास्वज में आ रही है तो यहां पर अगर हम बात करे है तो आपको यह पता हो गया कि भाई यह क्या बोल रहे हैं यह बोलने है जंगलों के हम agriculture land में इंक्रिमेंट करके agriculture प्रोडक्टर जो है production जो है उसको बढ़ा देंगे अब बात आती है कि सर नाइजीरिया के president तो देख लिए नाइजीरिया की capital क्या है तो यह भी आप याद रखिए कि नाइजीरिया की जो capital है वो है अबूजा अलागी बहुत ज्यादा जाओरी नहीं है आप सिर्फ प्रेसिडेंट भी याद रखेंगे तो भी चलेगा और यह याद रखेंगे कि इसकी जो condition है जो economic condition चल रही है या जो situation है इस देश में वो किस प्रकार की है तो भी हाई food prices के कारण यहाँ आपात काल की घुष्णा जो है वो कर दी गई तो यह हमारे दस question थे और I hope कि आपको चीजें जो है वो इन questions related इनके बारे में clear हो गई होंगी जितना important है जो चीजें जरूरी हम उन्हीं पर चर्चा करेंगे ऐसा नहीं कि कोई एक चीज है उसको बहु ancestral adobe of rainbow पुस्तक के लेखा कौन है यह question में पहले आपको बता चुका हूँ फटा फटा आप याद करिए और जल्दी से जल्दी message कर दीजे comment कर दीजे और बता दीजे किस है यह book जो है वो किस ने लिखी है ठीक है चलिए फिर आज के लिए इतना काफी है आप पढ़ाई करते अरे यह कुछ रही है thank you so much